आज डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर अपने सब ही गनित, रसायन, विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जी विज्ञान के डाउट्स का करो सपाया बस प्रशन की फोडो कीचो, एची प्रशन को क्रॉप करो और तुरण वीडियो सिलीशन पाओ अब ही डाउनलोड करें वैदुद छेत्र होगा ठीक है? यानि कि जब हम लोग अलफा बीटा गामा करणों को वैदुद छेत्र में रखते हैं ठीक है? या उससे पास कराते हैं ठीक है? तो क्या होता है कि बीटा करणे हमारी परियोगोदारा देखा गया है कि बीटा किरने जो होती है धनावेसित प्लेट की तरफ विचलित हो जाती है तता गामा किरने बिना विचलन के सीधे निकल जाती है तता अलफा किरने जो होती है वो रिडातमक प्लेट की और विचलित हो जाती है ठीक है तो हम लोग जानते हैं कि जो हमारे दो आसमान आकरसित होते हैं तो चुकि ये हमारा धनावेश था ठीक है? धन प्लेट थी तो ये इसकी ओर आकरसित हो रहा है इसका मनलब क्या हो गया? ये रिडातमक होती है यानि कि इसमें जो कड़ हैं वो कैसे होंगे? रिडातमक होंगे तो यहां से हमें पता चलना है कि बीटा करणे जो होती है वो कैसी होती है एरिड आवेशित होती है ठीक है जो यहां परमलुक्चितर देख रहे है ठीक है और गामा करणे क्योंकि किसी भी और विचलित नहीं हो रही है अता यह क्या होंगी उदासीन होंगी इस पर कोई भी आवेस नहीं होगा ठीक है और एलफा किरने जो है वो हमारी रिडात्मक प्लेट की ओर आकरसित हो रही है या कहाwn developing हो रही है इसका मलब ये क्या होगा धनावेशित होगा ठीक है धनावेशित आवेश होगा इसी वज़े से ये हमारी रिडात्मक प्लेट की और आकरसित हो रही है जब इसको वैद्धु चेत्र में से गुजारा जारा है तो इस प्रियोग से सिद्ध होता है कि अलफा किरणों पर धनावेश होता है ठीक है थैंक यू